नमस्कार दोस्तों, study news में आपका स्वागत है। geography with mapping में आज हम लोग चैप्टर वन के ही इंडिया इंट्रोडक्शन के पार्ट टू को देखेंगे। इस पार्ट में हम लोग भारत की महत्वपूर्ण जल संधियों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें पहली जल संधि है एट डिग्री चैनल या एट डिग्री स्ट्रेट। अगर आप इस इमेज में ध्यान से देखें तो आप समझ पाएंगे ये जो लाइन है ये हिंद महासागर को अरब सागर से जोड़ने के साथ-साथ Minicoy द्वीप को मालदीव से अलग करती है। जल संधि का अर्थ होता है दो जल का मेल, और वहीं से दो स्थलों का विभाजन भी होता है, उसे ही चैनल या स्ट्रेट भी कहते हैं। आपने कई बार इंग्लिश चैनल का नाम सुना होगा, यह भी एक जल संधि ही है। आप इसमें फिर से मैप में एक बार देखिए, भारतीय स्थल के नीचे हिंद महासागर है और यहाँ पर Arabian Sea है। इन दोनों को जोड़ती है एट डिग्री चैनल और इसी से Minicoy द्वीप और मालदीव्स अलग होते हैं। इसके बाद दूसरा चैनल है नाइन डिग्री चैनल या नाइन डिग्री स्ट्रेट। ये जो नौ डिग्री है ये अक्षांश को व्यक्त करता है, तो जो नौ डिग्री अक्षांश है उसी पर नौ डिग्री चैनल या स्ट्रेट है। तो नौ डिग्री चैनल Lakshadweep सागर को अरब सागर से जोड़ने के साथ-साथ Minicoy द्वीप को Kavaratti द्वीप से अलग करता है। अब ये नौ डिग्री चैनल है तो आठ डिग्री चैनल से ऊपर ही होगा। तो मैप में आप यहाँ पर समझ सकते हैं, यह है Kavaratti द्वीप और यह है Minicoy द्वीप, और इसी के बीच से नौ डिग्री चैनल गुजरी है। अगला है टेन डिग्री चैनल। तो इस मैप में आप बड़े ही ध्यान से समझिए, देखिए यहाँ पर है ये टेन डिग्री चैनल। अब टेन डिग्री चैनल के ऊपर ये है लिटिल अंडमान और इसके दक्षिण में ये है कार निकोबार, और यहाँ पर ये है Bay of Bengal, Bengal की खाड़ी, और ये है Indian Ocean, हिंद महासागर। तो हम कह सकते हैं कि दस डिग्री चैनल बंगाल की खाड़ी को हिंद महासागर से जोड़ती है और लिटिल अंडमान को कार निकोबार से अलग करती है। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है जिसका नाम है pak strait. इसमें कई बार कंफ्यूजन होता है इसको ना, इसके नाम को लेकर कि पाक जलसंधि है तो ये पाक और भारत के बीच में होगी, लेकिन ये भारत और Sri Lanka के बीच में है। यहाँ पर आप देखिए ये पाक बे है, पाक की खाड़ी, और अब ये है pak strait. तो ये भारत को Sri Lanka से अलग कर रही है और पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ने का काम भी कर रही है। मतलब पाक की खाड़ी के जल को बंगाल की खाड़ी के जल से जोड़ने का काम कर रही है। यानी हम यहाँ कह सकते हैं कि जो pak strait है ये पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी के से जोड़ने के साथ भारत को Sri Lanka से अलग करती है। अब ये क्षेत्रफल से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन्हें आपको याद करना चाहिए कि भारत का कुल क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर है। भारत विश्व के कुल स्थलखंड का दो दशमलव चार प्रतिशत भूभाग पर फैला हुआ है। ये जो टू पॉइंट फोर परसेंट है ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है।
भारत अधिकांशतः उष्ण कटिबंध में फैला हुआ है। अब उष्ण कटिबंधीय विस्तार जीरो डिग्री अक्षांश से लेकर तीस डिग्री अक्षांश तक होता है और भारत का अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर तक है। तो यह अधिकांशतः उष्ण कटिबंध में ही आएगा। अब यहाँ पर हम लोग फिजिकल रीजन ऑफ इंडिया के बारे में भी बात कर लेते हैं। भारत के भौतिक प्रदेशों को चार भागों में बांटा गया है, जिसमें उत्तर पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार और तटीय मैदान या एवं द्वीपीय समूह। इस मैप में आप ध्यान से देखिए, ये है उत्तर पर्वतीय प्रदेश, ये है विशाल मैदान, ये है पेनिनसुलर प्लेट या पठारीय भाग या प्रायद्वीपीय भाग, और ये है तटीय मैदान और द्वीप समूह। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये चारों ही भौतिक प्रदेश हमारे भारत के किस राज्य में आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप ध्यान से देखिए, पश्चिम बंगाल में यहाँ पर आपको ग्रेट माउंटेन्स भी मिलेंगे, प्लेन्स भी मिलेंगे, प्रायद्वीपीय पठार और कोस्टल एरिया भी मिलेगा। सो ये वीडियो यहीं तक। अगले वीडियो में हम लोग इन चारों भौतिक प्रदेशों का विस्तार से वर्णन करेंगे। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.